नागरिकों के घरों से एकत्र किया गया कचरा यदि ट्रांसफर स्टेशन पर अधिक समय तक रहता है तो इससे दुर्गंध फैलती है, जिससे क्षेत्र के नागरिकों को परेशानी होती है। मेयर दयाशंकर तिवारी ने कहा कि एकत्रित कचरे को वैज्ञानिक तरीके से सीमित समय के भीतर निपटाने के लिए उचित योजना बनाई जानी चाहिए। महापौर दयाशंकर तिवारी ने बुधवार को लक्ष्मीनगर अंचल में कूड़ा उठाने वाले स्टेशन का निरीक्षण किया। इस अवसर पर लक्ष्मीनगर जोन की अध्यक्ष पल्लवी श्याम कुले, उपायुक्त राजेश भगत, स्वच्छता नोडल अधिकारी डॉक्टर गजेंद्र महले, जोन के सहायक आयुक्त गणेश राठौर, अंचल अधिकारी रामभाऊ तिड़के उपस्थित। लक्ष्मीनगर जोन में खामला से जयताला रोड पर कचरा ट्रांसफर स्टेशन को उसी मैदान के पीछे साकार नगर मैदान में स्थानांतरित कर दिया गया है। इन दोनों जगहों का मेयर ने निरीक्षण किया। पूर्व खामला से जयताला मार्ग पर स्थित ट्रांसफर स्टेशन से क्षेत्र में दुर्गंध आती थी और यहाँ सुअरों की मौजूदगी से सड़क पर दुर्घटनाएं भी होती थी। महापौर ने संबंधित स्वच्छता निरीक्षकों को कारण बताओ नोटिस जारी करने और संबंधित कंपनी को क्षेत्र में कचरा संग्रह कंपनी द्वारा छोड़ी गई त्रुटियों और उचित योजना की कमी के कारण नागरिकों को हुई असुविधा के लिए दंडित करने का भी निर्देश दिया। घरों से एकत्रित कूड़ा कचरा ट्रांसफर स्टेशन पर जमा किया जाता है, फिर इसे एक बड़े टीपर की मदद से भांडेवाड़ी डंपिंग यार्ड में ले जाया जाता है। हालांकि चूंकि गीला कचरा डंपिंग यार्ड में ले जाने से पहले जमीन पर फेंक दिया जाता है, इससे दुर्गंध फैलती है। खराब गंध और कचरे के उचित निपटान को रोकने के लिए ट्रांसफर स्टेशन की जगह को समतल किया जाना चाहिए और सीमेंट कंक्रीट किया जाना चाहिए। मेयर दयाशंकर तिवारी ने निर्देश दिए कि इस संबंध में तत्काल योजना बनाई जाए। खुले प्लॉटों और खुले स्थानों में कूड़ा फेंककर शहर को बदनाम करने वालों के खिलाफ अब आवश्यक कार्रवाई की जाएगी। नगर निगम द्वारा खुले में कूड़ा फेंकने वालों पर नजर रखने और कार्रवाई करने के लिए कैमरे लगाए जाएंगे। मेयर ने दौरे के निरीक्षण के दौरान इसकी जानकारी दी। रिंग रोड स्थित पड़ोले अस्पताल चौक में जमीन का प्लॉट खाली है। यहाँ कूड़ा डंप होने से नागरिकों को परेशानी का सामना करना पड़ता है। मुख्य सड़क के पास कचरा डंप करने से नागरिकों को होने वाली असुविधा को देखते हुए संबंधित नागरिकों पर सतर्क रहने की आवश्यकता है। इस संबंध में कार्रवाई के लिए इस प्लॉट पर कैमरे लगाए जाएंगे, इसलिए दोषियों की फोटो खींचकर उनके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। इसके अलावा प्लॉट की पूरी सफाई और समतलीकरण पर होने वाले खर्च की राशि संबंधित प्लॉट मालिक से टैक्स के रूप में वसूल की जानी चाहिए। मेयर ने टैक्स नहीं देने पर नियमानुसार जमीन नीलाम करने के भी सख्त निर्देश दिए। दीनदयाल नगर क्षेत्र के निवासी सेवानिवृत्त अपर कलेक्टर वीएल उपाध्याय ने मेयर के सामने उठाया मामला। दीनदयाल नगर स्थित प्राथमिक विद्यालय के आरक्षित स्थान पर नगर निगम द्वारा सुरक्षा दीवार का निर्माण किया गया था। उन्होंने कहा कि पेड़ों और मलबे के अतिवृद्धि के कारण क्षेत्र में सांपों और अन्य जानवरों का खतरा है। इस संबंध में महापौर के निर्देश पर सहायक आयुक्त गणेश राठौर ने क्षेत्र का निरीक्षण किया और विभाग को तत्काल आरक्षित क्षेत्र की सफाई के निर्देश दिए। कैमरा पर्सन राजकुमार मोहर के साथ अभिषेक पानसी, BCN news nagpur.